ये तो हो गया स्रोतों का दो तरीके से विभाजन, एक ऐसा जिसमें प्रशस्तिकरण है और एक दूसरा जिसमें आ, हम पाते हैं कि पूर्वाग्रह से ग्रसित लोग हैं। एक ऐसा जो लोग वहाँ के निवासी थे और दूसरे स्रोत ऐसे जो संभवतः बाहर के लोग थे। ये प्रारंभिक इतिहास के संबंध में है। यदि हम थोड़ा मध्यकालीन इतिहास की बात करें, मंगोल के तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी के उस मध्यकाल को, जिसे हम कह सकते हैं परवर्ती इतिहास, ये परवर्ती इतिहास जानने के स्रोत क्या हैं? हम किन जरियों से, किन माध्यम से इनके इतिहास के बारे में थोड़ी बेहतर जानकारी जुटा पाए हैं, जिसके आधार पर हम आगे अध्ययन करने वाले हैं। इनको भी हम दो भागों में बांट सकते हैं। पहला, मंगकोल उन न्यूतोबियन, ये एक पुस्तक है, समझ लीजिए, मंगकोल उन न्यूतोबियन, न्यूतोबियन, ये याद रखेंगे, एक पुस्तक है। रही बात इस पुस्तक की, तो एक बहुत अच्छा सोर्स हो सकता था, बहुत अच्छा स्रोत हो सकता था मध्यकालीन इतिहास के अध्ययन के लिए। मध्यकालीन इतिहास के अध्ययन को हमने दो भागों में बांटा, जिसमें से एक ये पुस्तक है। पर दुर्भाग्य ऐसा कि यह स्रोत भी शंकाओं से घिरा हुआ है। क्यों? क्योंकि ये जो पुस्तक है ये दो भाषाओं में मिलती है, एक तो मंगोल भाषा में और एक चीनी भाषा में। मंगोल भाषा की पुस्तक में जो लिखा हुआ है, जो कथानक है, जो विवरण है पूरा, वो चीनी भाषा में उस लिखी गई उसी पुस्तक से बिल्कुल अलग है। दूसरे शब्दों में चीनी भाषा में जो लिखा गया है, मंगकोल उन न्यूतोबिन बियन, उसका कंटेंट मंगोल भाषा की पुस्तक से अलग है। तो दोनों में अलग अलग विवरण होने के कारण बहुत तरह की शंकाएँ होती हैं, समस्याएँ होती हैं, और कौन सी पुस्तक तथ्य से परे है ये स्पष्ट नहीं हो पाया है। पर यह बात तय है कि मध्यकालीन इतिहास के लिए एक स्रोत तो ये हुआ। अब दूसरा स्रोत क्या है? दूसरा स्रोत है मार्को पोलो का यात्रा विवरण। किसका? Marco Polo. मार्को पोलो वो व्यक्ति था जो इटली से आया था और चंगेज खान के दरबार में था।
जिसने लंबी यात्रा की, कुछ समय तक वहाँ रहा और इतावली भाषा में उसने बहुत कुछ लिख छोड़ा है। मार्को पोलो ही था जिस, जो ऐसा संभवतः पहला विदेशी जिसने इतनी लंबी यात्रा की और उसका परिणाम क्या निकला कि उसके बाद ऐसे बहुत से लोग विभिन्न देशों से निकले जिन्होंने लंबी यात्राएँ करके नए नए क्षेत्रों को खोजा, चाहे उसमें आप वास्को डिगामा को ले लें, कोलंबस को ले लें, मैगलन ले लें और भी कई लोग। उसकी शुरुआत ऐसे लंबी यात्राओं की शुरुआत, खोजी यात्राओं की शुरुआत का श्रेय मार्को पोलो को जाता है। और ये वही मार्को पोलो था जो मंगोलिया के दरबार में था, इटली से गया था। सोचिए कितनी लंबी यात्रा, आप नक्शे में देखिए, इटली से मंगोलिया की यात्रा किया आदमी, क्यों किया, क्या है, उस बड़ा रोचक विवरण उसने अपनी पुस्तक में लिखा है। लेकिन इस पुस्तक के साथ भी एक समय, ये राज दरबार का, मंगोल राज दरबार का आदमी था, तो अंदर से ही पूरी घटनाक्रम को काफी निकट से देखा था उसने, जाना था, उसका प्रत्यक्षदर्शी था। और इसलिए मार्को पोलो एक बहुत अहम स्रोत हो जाता है मंगोल काल के घटनाक्रम को समझने के लिए, तत्कालीन इतिहास और समाज को समझने के लिए। इसकी पुस्तक लिखी गई है इतावली में, इटालियन लैंग्वेज में। दुर्भाग्य से उसकी पुस्तक का लैटिन भाषा में भी अनुवाद है, समझिए, या अनुवाद तो नहीं कहेंगे, लैटिन भाषा में भी उसकी पुस्तक है। और जैसा कि मंगकोल उन न्यूबियन में विभिन्नता है, मंगोल भाषा और चीनी भाषा में लिखी गई पुस्तक में, ऐसे ही मार्को पोलो के इतावली और लैटिन भाषा के पुस्तक में भी भिन्नता है। और इसलिए संशय पैदा होता है इनके तथ्यों पर। इतिहास को समझना इन पुस्तकों के आधार पे थोड़ा कठिन हो जाता है, लेकिन सच्चाई तो है कि कुछ तो ये जानकारियाँ जरूर छोड़ते हैं, देते हैं। और इस प्रकार परवर्ती इतिहास को जानने के ये दो स्रोत बड़े अहम हो जाते हैं। थोड़ा हम प्रारंभिक इतिहास की ओर जाएं तो प्रारंभिक इतिहास के स्रोतों की जब हमने बात की तो ये तो समझ लिया कि जहां रोमन साम्राज्य, बाइजेंटाइन, मुस्लिम साम्राज्य में लेखन का बहुत विस्तार हुआ, लेखन कला का, लेखन शैली का, लेखन की आदत का, मंगोल लोग उस हद तक संभवतः अशिक्षित थे और उस हद तक अनभिज्ञ थे इतिहास के इन डॉक्यूमेंटेशन के संबंध में। इतिहास उनके लिए कोई मायने नहीं रखता था।
और इसलिए भी प्रारंभिक और परवर्ती इतिहास का अध्ययन थोड़ा कठिन हो जाता है। मंगोलों ने इतिहास लेखन को बड़ा संक्षिप्त रखा, चाहे वो प्रारंभिक काल हो, चाहे परवर्ती काल हो, बहुत संक्षिप्त। और परवर्ती काल में भी यदि हमको कुछ जानकारी है तो वो मूलतः मार्को पोलो, जो एक विदेशी था, इतावली था, उसकी पुस्तक से। तो इस प्रकार प्रारंभिक इतिहास के इतिवृत्त के बारे में हमने थोड़ा समझा। और ये जो इतिवृत्त है, ये मूलतः इसे हम तवारिख कह सकते हैं। तवारिख अर्थात उस समय के लोगों के द्वारा लिखा गया, उस समय के लोगों के द्वारा, तत्कालीन लोगों के द्वारा लिखी गई जो बातें हैं तवारिख कहलाएँगे। हमने यात्रा वृत्तांत के बारे में भी समझा, जिसका इशारा मार्को पोलो की यात्रा वृत्तांत की ओर है, जिसको अभी हमने जाना। और तीसरी जो श्रेणी है मंगोल इतिहास को जानने के स्रोत की यदि बात करें तो इतिवृत्त, उसके बाद यात्रा वृत्तांत और अंत में है विविध दस्तावेज। विविध दस्तावेज के बारे में हम बाद में विस्तार से जानेंगे। इसमें कुछ अन्य तरीके की पुस्तकें और लेखन मिलते हैं जिससे हमें तत्कालीन इतिहास की, मंगोल इतिहास की तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी की जानकारी मिलती है। ये तो हो गई स्रोतों की बात। हमने शुरुआत की थी पृष्ठभूमि में यायावर साम्राज्य के शब्दों की जानकारी, तेरहवीं चौदहवीं शताब्दी, मध्य एशिया का क्षेत्र और उसके बाद स्रोत और स्रोतों में विभिन्नता और उससे होने वाली दिक्कतें। ये भी जाना कि मंगोल लोग अशिक्षित माने गए, इसीलिए लेखन संबंधी इतिहास वृत्त बहुत कम है, बहुत ही कम है। उसकी तुलना में जैसा मैं फिर से कहूँ, रोम और मुस्लिम सभ्यता में तो लेखन संबंधी विवरण तो, वृतांत तो बहुत हैं। उन सभ्यताओं के पूरे इतिहास की जानकारी हमें लेखनी से मिल जाती है, तत्कालीन लेखनी से। लेकिन यहाँ स्थिति, जहाँ तक यायावर साम्राज्य की बात है, वहाँ स्थिति बिल्कुल उल्टी है। अशिक्षित थे। उसके अलावा मैंने एक और शब्द का इस्तेमाल किया था और कहा था आपको बाद में बताऊंगा, और वह शब्द था बर्बर।
और कहते कहते मैंने आपको कहा कि ये बर्बर जाति के थे। कई बार हम लोग कहते हैं आज भी कि बड़े बर्बर लोग हैं वो। यह शब्द आया वही चंगेज खान और मंगोल से ही। तो बर्बर शब्द की व्युत्पत्ति पर थोड़ा जाएँ। अंग्रेज़ी में जो ये शब्द है, वह बारबेरियन और उसके ठीक विपरीत यूनानी में वो शब्द है बारबरोस। तो बर्बर शब्द का अर्थ दो है, बारबेरियन अंग्रेज़ी में और बारबरोस यूनानी में। ये जो यूनानी लोग थे, इन्होंने बारबरोस शब्द का उपयोग किया तो यहाँ पे उनका अर्थ था, बारबरोस का अर्थ था उनके अनुसार गैर यूनानी लोग। आप यदि इस नक्शे को फिर से देखें तो यूनानी सभ्यता से सटी हुई मंगोलियन सभ्यता या यायावर साम्राज्य आता है। तो जो थोड़ा बहुत उनका संपर्क हो रहा था, उसमें यूनानी लोग इनको, गैर यूनानी व्यक्तियों को, जो संभवतः मंगोलिया और चीन के क्षेत्र के थे, उनको बारबरोस कहते थे। और बारबरोस से उनका तात्पर्य क्या था? क्या कहना चाहते थे? उनकी भाषा में बारबरोस का अर्थ क्या है? अस्पष्ट बोलने वाले लोग, अजीब सी आवाज़ करने वाले लोग। ये अजीब सी आवाज़ का मतलब भी थोड़ा समझ लें। अभी फीफा वर्ल्ड कप समाप्त हुआ, उसमें हमने आपने कमेंट्री देखी टेलीविज़न पर, और टेलीविज़न पर देखते हुए कमेंट्री भी चल रही थी, शोरगुल भी हो रहा था। आज से 25 साल पहले, 30 साल पहले जब टेलीविज़न उतना विस्तार नहीं हुआ था तो हम लोग कमेंट्री सुनते थे, आपके पिताजी, हमारे पिताजी, रेडियो में। उस समय कुछ दिखाई तो देता नहीं था और रेडियो में बस आवाज़ आती थी। क्रिकेट की खासकर कमेंट्री सुनी जाती थी और लोग छः छः घंटे तक रेडियो ट्रांजिस्टर को कान में लगाए रखते थे। जैसे आजकल आप लोग ब्लूटूथ और वो हेडफोन लगा के रखते हैं, एक समय में क्रिकेट मैचों के दौरान ये लगाया जाता था। और उस समय जो क्रिकेट में यदि कोई चौका, छक्का या रन मारा तो रेडियो में बड़े शोर होता था और कमेंटेटर की आवाज़ दब जाती थी। तो वो जो शोर एक होता था उससे अंदाज लग जाता था कि क्या हुआ होगा, कमेंटेटर ने क्या बोला वो उतना स्पष्ट नहीं होता, भीड़ के अंदाज लग जाता था क्या, तो बड़ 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 क्या क्या बोल रहे हैं।
उससे एक अंदाज होता था, बड़बड़। और हम लोग बोलते हैं ना, क्या बड़बड़ कर रहे हो, बड़बड़ बड़बड़ करते रहते हो बहुत। तो एक बड़ी अजीब आवाज, भीड़ जैसी आवाज, जिसे हम बड़बड़ कहते हैं, वो गैर यूनानी व्यक्ति के लिए उन्होंने उसका उपयोग किया और उसको कहा बर्बर। देखिए कितनी बढ़िया व्युत्पत्ति है। गैर यूनानी व्यक्ति के लिए जिसकी भाषा अस्पष्ट थी, उन लोगों की नज़र में अस्पष्ट थी, क्योंकि गैर यूनानी अर्थात कौन? मंगोलियाई, कबीलाई लोग यूनानियों की नज़र में। तो जिनकी, जो लोग गैर यूनानी थे उनकी भाषा अस्पष्ट थी, उनकी आवाज़ में बड़बड़ बड़बड़ बहुत होता था, तो उन्होंने उसको बर्बर कहना शुरू कर दिया और वहीं से आए बारबरोस। ये हुआ यूनानी व्युत्पत्ति। अस्त अर्थात बर्बर मतलब वे व्यक्ति जो गैर यूनानी थे, अस्पष्ट बोलते थे और भीड़ जैसी आवाज करते थे। चौथा, डरपोक थे, क्योंकि ये लोग सीमा में आते थे जब पड़ोसी साम्राज्य की सीमा पे, तो कायर जैसा व्यवहार रहता था इनका। पिछड़े हुए थे बहुत, और इस क्षेत्र के लोग, रोम आदि के क्षेत्र के लोग पूरे सैनिक उससे लैस थे। आप याद रखिएगा, मैंने चंगेज खान के काल में बोला था बड़ा कठोर सैनिक शासन। अभी मैं चंगेज खान के काल की बात नहीं कर रहा हूं। चंगेज खान के काल के समय में चर्चा करते हुए मैंने कहा था कि सैनिक तंत्र बड़ा मजबूत था। मैं अभी चंगेज खान के काल की बात नहीं कर रहा हूं, चंगेज खान के बहुत पहले की बात कर रहा हूं। चंगेज खान के आने के बहुत पहले की बात कर रहा हूं, प्रारंभिक काल की बात। उस काल में ये लोग डरपोक थे, अस्पष्ट बोलते थे, भीड़ जैसी आवाज थी, डरपोक कायर थे और उनका खुद का अपना शासन नहीं था, आलसी भी थे। और तो और यूनानियों की नज़र में ये लोग असभ्य और हिंसक प्रवृत्ति के थे। तो ये आदतें जिसमें मिल जाएं उसे बर्बर कहा जाएगा। ये आदतें जिसमें दिखाई दें उसे बर्बर कहा जाने लगा। और यदि आपको याद होगा तो हमने रोमन सभ्यता की जब बात की थी, उस अध्याय को पढ़ा था, रोमन सभ्यता का, बाइजेंटाइन सभ्यता का, तो उसमें कुछ जनजातियों की चर्चा की थी, जर्मन जनजातियां, उसमें ये प्रवृत्तियां दिखती थी, यानी अस्पष्ट आवाज, अस्पष्ट भाषा, कायर, डरपोक, शासन तंत्र की कोई जानकारी नहीं, आलसी, असभ्य, हिंसक। तो ये जो रोम के संदर्भ में जो हमने जर्मन जनजातियों की बात की थी, वे लोग भी बर्बर कहलाते थे इंग्लिश लैंग्वेज में। और ये जनजातियाँ यदि याद होगा तो तीन चार नाम सामने आते हैं अभी मुझे। एक गॉल जनजाति थी, एक फ्रैंक जनजाति थी। पश्चिमी यूरोप की बात कर रहा हूँ, पश्चिमी क्षेत्र की यूरोप में, जर्मनी के पास गॉल, फ्रैंक, विसिगोथो, विश्वास है आप याद हो, आपको याद होगा, ये लोग भी बर्बर व्यवहार करते थे। उनके में भी यही विशेषताएँ और लक्षण थे जो यूनानियों ने मंगोलियन में पाए, जिसका मैं जिक्र कर चुका हूं। बर्बर आज समानार्थी बन चुका है अत्यधिक हिंसात्मक प्रवृत्ति के लिए। बर्बर जानवर, बर्बर व्यवहार, हम कहते हैं ना पुलिस का व्यवहार बड़ा बर्बरतापूर्ण रहा, फलां फलां शिक्षक का व्यवहार बड़ा बर्बरतापूर्ण है, आदि आदि। तो अब आप समझ गए होंगे कि कैसे बर्बर शब्द का निकट का संबंध मंगोल वासियों से था और क्या प्रवृत्तियां उनमें थीं जिसे हम उनकी विशेषता कह सकते हैं और ऐसे लोगों को बर्बर कहा जाता है। और ये प्रवृत्तियां जिनमें पाई जाएं आज उन्हें भी बर्बर ही कहते हैं। लेकिन चरम में जिनमें हिंसात्मक प्रवृत्ति, कठोरता, कटुता चरम हो, तब बर्बर शब्द आता है। तो अब इसको जानने के बाद अब हम बढ़ते हैं अपने अगले पायदान पर और तीन हिस्सों में इसके अध्ययन को बांटते हैं, इस अध्याय के पृष्ठभूमि के अध्ययन को। पहला भौगोलिक पृष्ठभूमि, दूसरा सामाजिक पृष्ठभूमि और तीसरा है राजनीतिक पृष्ठभूमि। भौगोलिक, सामाजिक और राजनीतिक। अभी तक मैंने बहुत कुछ बातें की, लेकिन आपको उस क्षेत्र से नक्शे में वाकिफ नहीं कराया जिस क्षेत्र का हम अध्ययन करने जा रहे हैं। उसूल तो कहता है कि क्षेत्र के बारे में सबसे पहले बताया जाए, लेकिन इसलिए यहां पर नहीं बताया जा रहा है या अब बताया जा रहा है कि पहले हम थोड़ा सा इसको समझ लें कि हम किस काल की बात कर रहे हैं, किस तरह के लोगों की बात कर रहे हैं और अब ये काल और लोग किस क्षेत्र के हैं इस पर आते हैं। तो चलिए अब हम चलें भौगोलिक पृष्ठभूमि की ओर। उसके बाद दूसरा है सामाजिक पृष्ठभूमि और तीसरा राजनीतिक पृष्ठभूमि। ये नक्शा देखें आप, इस नक्शे में भारत दिखाई दे रहा है आपको स्पष्ट, और उसके ऊपर चीन, विशाल क्षेत्र, चीन का विशाल क्षेत्र। चीन के ऊपर मंगोलिया है, जिस क्षेत्र को लेकर इस अध्याय का कथानक है। मंगोलिया। मंगोलिया के नक्शे को आप देखेंगे तो वर्तमान नक्शे में चीन उसके दक्षिण में है, रूस उसके उत्तर में है, और पूर्व में भी चीन और रूस हैं, और पश्चिम में दूसरे क्षेत्र आ जाते हैं। वहीं कहीं पर बहुत ठंडा क्षेत्र होगा, कहीं पे नदियाँ होंगी, कहीं पहाड़ हैं और कहीं समतल ग्रास है। इस नक्शे को समझने के बाद अब हम आगे बढ़ते हैं कि मंगोलिया का भौगोलिक विभाजन किस तरीके से हुआ है, क्योंकि वहाँ की भौगोलिक परिस्थिति वहाँ के समाज के व्यवहार को, समाज जीवन शैली को प्रभावित करता है ना। तो आखिर किस ढंग की भौगोलिक स्थिति थी, ये जानने के बाद कि रूस और चीन जैसे विशालकाय देशों से घिरा हुआ क्षेत्र मंगोलिया है, अब हम जानें मंगोलिया खुद भौगोलिक दृष्टि से कितना विभाजित है। चंगेज खान चंगेज खान कैसे बना 1206 में, इसको हमने जाना, उसकी वंशावली भी समझने की कोशिश की और ये देखा कि कैसे उसने डिप्लोमेटिक तरीके से और अन्य तरीकों से ये सुनिश्चित किया कि वह एक छत्र गद्दी का वारिस बने। दूसरे शब्दों में चंगेज खान की सफलता के पीछे चंगेज खान स्वयं कारण था और उसने अपने स्वयं के अलावा कुछ अन्य तत्वों का ऐसा उपयोग किया जो उसकी सफलता का कारण बना। यहाँ मैं आप लोगों को ये बात याद दिलाना चाहूँगा कि किसी चीज़ की सफलता को बेहतर समझने के लिए ज़रूरी है कि हम उसकी पृष्ठभूमि को अच्छी तरह जानें, अर्थात कितने कितनी विपरीत परिस्थितियों में वो सफलताएँ हासिल की या सफलता के कारण में जो कारण है वह कारण कितने विपरीत थे जिसे उसने अपने पक्ष में किया।
मेरे पास सभी तरह के साजो सामान हैं और उन साजो सामान के बल पर मैं एक युद्ध जीतता हूँ। एक तो ये भी सफलता हुई, दूसरी सारी विपरीत परिस्थितियों में मैं जीतता हूँ, तो ये दूसरी तरह की सफलता है। और निश्चित रूप से दूसरी तरह की सफलता में सफल व्यक्ति को ज़्यादा श्रेय जाएगा। यहाँ चंगेज़ खान के साथ ऐसा ही कुछ हम देखते हैं। तो चंगेज़ खान और मंगोलियन की सफलता के कारणों की यदि बात करें तो दो कारण उनको बांटा जा सकता है, जैसा मैंने पूर्व में बताया, तात्कालिक कारण और दीर्घकालीन कारण। तात्कालिक कारणों में उनका घुड़सवारी कौशल, जिसका जिक्र भी पूर्व में किया जा चुका है, क्योंकि वो बेसिक मूल रूप से लोग शिकारी थे और घुड़सवारी का शौक रखते थे, उनके जो शिकार थे वो घोड़ों पर होते थे, तो उसमें वो पारंगत थे ही। इसके साथ ही चूंकि घोड़े में बैठे हुए वो शिकार करते थे, उनकी गति भी बड़ी तीव्र थी, घोड़ों के कारण तो थी ही, साथ ही साथ उनमें वो हुनर था, कौशल था कि वो घोड़ों में बैठकर ही शिकार कर सकते थे, धनुष बाण चला सकते थे, हथियार चला सकते थे, आदि आदि। इसके साथ ही मौसम की जानकारी होना, इतने विपरीत परिस्थितियों में विपरीत तरह के मौसम का सामना करते हुए चंगेज़ खान की फौज ने चीन के जो तीन टुकड़ों पर कब्जा किया वह काबिल तारीफ है। गोबी के मरुस्थल का क्षेत्र, अत्यधिक ठंड वाला क्षेत्र और ऐसे ही पूर्वी चीन का क्षेत्र। जहाँ तक अत्यंत ठंड वाला क्षेत्र था वह तो उसके अनुकूल था, उसकी फौज के अनुकूल था, क्योंकि वो लोग स्वयं उत्तरी मंगोलिया के उस क्षेत्र से आते थे जहाँ अत्यधिक ठंड पड़ती थी। और इसके बाद जो एक कारण और था वह था घेराबंदी यंत्र, नैप था बमबारी, और उसमें ऐसे हथियारों का उपयोग शुरू कर किया उसने जिससे घुड़सवारी सरल हो और घोड़े में बैठे हुए उन हथियारों का ज़्यादा कुशलता से उपयोग किया जा सके। सैनिक गति की बात करते हुए ये कहना भी अनुचित नहीं होगा कि उसने जिस तरीके से सैन्य व्यवस्था को नियोजित किया था, जिस तरीके से सेना का विभाजन किया था या सेना का वर्गीकरण किया था, सेना का जो हायरार्की बनाया था, वह भी उसके पक्ष में गया। वह अच्छी तरह समझता था कि सेना का सफल नेतृत्व तभी हो सकता है जब सैनिकों को वह सुनिश्चित करे कि वे उसके पूरे विश्वास पात्र हों, वे पूरी तरह उसके प्रति समर्पित हों। और उसके लिए उसने कई ऐसे कदम उठाए जिसे हम रिफॉर्मेटरी कदम कह सकते हैं। एक तो दशमलव पद्धति तो लागू की ही थी और उसमें उसने क्रमबद्ध दस, फिर सौ, फिर हज़ार, फिर दस हज़ार और इस प्रकार उसने तुमन का गठन किया था जो सबसे बड़ी इकाई होती थी। उसके अलावा जो मैंने आपको बताया था कि वह उन्हें अपना सगा भाई कहता था, उन लोगों को जो लोग कुछ विशेष कार्य करते थे, सैनिक के रूप में रहते हुए उन्होंने कुछ ऐसी निष्ठा दिखाई, कुछ इस तरीके से विशेष बहादुरी के कार्य, शौर्य के कार्य या बुद्धि कौशल के कार्य किए जिससे वह प्रभावित हुआ और उसने उन्हें अपना आड़ा कहा। आड़ा मतलब सगा भाई उनकी भाषा में, और इस प्रकार सैनिकों का दिल जीतने में वह सफल हुआ। सैनिकों को अपने प्रति उत्तरदायी बनाया। इससे पूर्व एक बात का और जिक्र किया जा चुका है कि कैसे उसने सैनिकों का जो झुकाव था कबीलाई नेतृत्व के प्रति उसे तोड़ा, उनके झुकाव को अपनी तरफ मोड़ने में वह सफल हुआ। जो कबीले थे और उनके मातहत जो सैनिक थे, वे सैनिक अब नेतृत्व के लिए चंगेज खान को देखने लगे। तो इस प्रकार कबीलाई नेतृत्व कमजोर हुआ और एक एकीकरण के रूप में उसकी फौज सामने आई। अधिकारियों की नियुक्ति भी किया और सुनिश्चित किया कि जो लोग पालन नहीं करते हैं अनुशासन का, नियमों का, उन्हें दंड भी दिया जाए। तो कबीला सरदारों के नेतृत्व को कमजोर करना, दंड की व्यवस्था करना और उसके अलावा नए सैनिक वर्ग का उदय होना, ये भी उसकी सफलता का बहुत बड़ा कारण था। सफलता के कारणों में एक जो बड़ा रिफॉर्म उसने किया था, नई सोच लाई थी, वह था याम पद्धति, जिसे उनकी भाषा में हरकारा पद्धति भी कहते थे। हाँ, इसमें राज्य के जो इतना विशाल राज्य जो था, जो आपने नक्शे में देखा है, बहुत बड़ा साम्राज्य था। अब राज्य नहीं रहा, वो साम्राज्य हो गया। और वो भी कबीलाई नेतृत्व से, कबीलाई संगठन व्यवस्था से उभरते हुए वह एकजुट होकर एक साम्राज्य बना।
ऐसी स्थिति में उस काल में यह सुनिश्चित करना कि साम्राज्य का सभी क्षेत्र उसके संपर्क में रहे, संवाद की स्थिति बनी रहे, ये एक बड़ा कठिन काम था। लेकिन चंगेज खान ने न केवल इस समस्या की ओर ध्यान दिया, बल्कि इसका निराकरण भी किया और उसकी व्यवस्था उसने कुछ इस प्रकार की जिसे हम हरकारा पद्धति कहते हैं। इसमें साम्राज्य के दूरस्थ प्रदेशों से संदेशों का आवागमन होने की पद्धति जुड़ी हुई है। साम्राज्य के दूरस्थ स्थलों से उसकी राजधानी या उसके पास संदेशों के आवाजाही का जो ज़रिया उसने अपनाया, वह काबिल तारीफ़ है। उसने कई पॉकेट्स बनाए, निश्चित जगहें सुनिश्चित की, जहाँ पर एक क्षेत्र से संदेश वहाँ आता था, फिर उस जगह से संदेश चार पाँच इकट्ठे होके फिर तीसरी जगह जाते थे, वहाँ पंद्रह बीस संदेश इकट्ठे होके फिर उसके पास पहुँचते थे और यही व्यवस्था वापसी की होती थी। तो निश्चित जगह, निश्चित दूरी को ध्यान में रखते हुए उसने कई, जिसे हम कह सकते हैं एक तरीके से सैनिक चौकियों का निर्माण किया और इस प्रकार पूरे साम्राज्य को उसने जोड़ दिया, एकजुट किया। संवादहीनता जो एक बहुत बड़ी समस्या हो सकती थी उस काल में जब किसी तरह के आ, ऐसे कम्युनिकेशन के संचार के साधन नहीं थे, उस स्थिति में आवागमन का ये जरिया और संचार का ये जरिया, संदेशों का ये जरिया अपनाना चंगेज खान की सफलता का एक बहुत बड़ा कारण बनता है। इस आवागमन की व्यवस्था और संदेशों के आवाजाही की व्यवस्था में जो बहुत अहम तत्व था वह था मजबूत घोड़े, बलशाली घोड़े, जो बखूबी अपनी भूमिका निभा सकें एक चौकी से दूसरी तीसरी चौकी जाने की और समयबद्ध तरीके से कार्य करें, क्योंकि समय इसमें बहुत अहम था। बलशाली घोड़ों की व्यवस्था उसने उसी क्षेत्र से की, मंगोलिया के उत्तरी क्षेत्र से, जो रूस से जुड़ा हुआ है, जो ठंडा क्षेत्र है, जहाँ वे लोग शिकारी के रूप में किसी जमाने में रहते थे, और उन घोड़ों को, बलशाली घोड़ों को उसने इन चौकियों में जोड़ा और साथ ही साथ घुड़सवारों का प्रशिक्षण और ऐसे घुड़सवार लाना जो प्रशिक्षित हों, ताकि आवागमन जो है वह स्मूथ बना रहे, आवाजाही जो है उसमें किसी तरह की बाधाएँ ना आए। अब रही करों की बात, आय का स्रोत।
संवाद की व्यवस्था हो गई, सैनिकों की व्यवस्था हो गई, इसके अलावा घुड़सवार घोड़ों की व्यवस्था हो गई, दूरस्थ स्थलों से जोड़ने की व्यवस्था हो गई, आदि आदि। लेकिन ज़रूरी ये भी था कि इन सब के खर्च को वहन करने के लिए किसी तरह की आर्थिक आय की व्यवस्था हो। और जो तरीका उसने अपनाया वह भी अपने तर, अपने तई एक नया तरीका था। <coughs> यायावर प्रदेश से तो थे सब लोग, और यायावर होने के नाते घोड़ों पर उनके काफ़ी निर्भरता थी मंगोलियन की। तो उसने मंगोलियों से अपने जातीय बंधुओं से उसने घोड़ों की अपील की, स्वेच्छा से घोड़े मांगे, और उसने एक बटा दस भाग जो कर के रूप में, कर तो नहीं कहना चाहिए, एक स्वेच्छा से आ, दान देने का जो उसने अनुरोध किया वह बड़ा सफल साबित हुआ। और वहीं से शुरू होती है उसकी कर व्यवस्था। तो एक बटा दस हिस्सा स्वेच्छा से आ, कुल मूलधन का एक बटा दस हिस्सा, और वह भी घोड़ों के रूप में ये दिए जाने की प्रथा से ये सुनिश्चित हुआ कि उसे जरूरत पे लगातार घोड़े, बलशाली घोड़े और नए घोड़े मिलते रहें। ये सब करने के बाद या करने के साथ साथ चंगेज खान को यह भी सुनिश्चित करना था कि वैदिक व्यवस्था न केवल एक रूप हो, बल्कि उसका संचालन, उसका अनुपालन भी हो रहा हो। और उसी वैदिक व्यवस्था के तहत उसने एक बड़ा अहम कदम उठाया। जिस संसद ने, जिस सभा ने उसे चंगेज खान के रूप में घोषित किया था, उसी सभा से चंगेज खान ने ये अनुमति निकलवाई, सहमति ली कि वह तभी गद्दी पर बैठेगा और मुखिया बनेगा जब उसके सभी आदेशों, सभी बातों को आदेश के रूप में माना जाए सभी कबीलाई मुखियाओं द्वारा। कबीलाई नेतृत्व उनके आदेशों का पालन करे, अनुसरण करे और हाँ में हाँ मिलाए। ऐसी स्थिति में ही चंगेज खान गद्दी पर आने को तैयार था और उसने ऐसा माहौल बनाया कि सभी कबीलाई नेतृत्व को यह बात स्वीकार करनी पड़ी कि उसके वाक्य जो हैं, उसके वचन जो हैं, वो आदेश माने जाएंगे।
और इस प्रकार एक विधि का निर्माण किया, आज्ञाप्ति का निर्माण किया और बल्कि कहना ये चाहिए कि एक तरीके से उसने अपने को एक तानाशाही स्थिति में ला के खड़ा कर दिया। शोध के आधार पे तो ऐसा कहा जाता है जो डेविड आयलॉन ने किया है कि 1206 में कुरिलताई, वही जो संसद है, जो उस समय की सभा हुआ करती थी, वो कुरिलताई में उसने एक विधि संहिता को लागू करने का प्रस्ताव किया। एक एक ऐसी पुस्तक या कानून का एक ऐसा संकलन उसने बनाया जिसे हम विधि संहिता कह सकते हैं। और वो संकलन क्या था? उसमें जो उन लोगों की पुरानी प्रथाएँ थी, मंगोलियाई लोगों की, यायावर प्रवृत्ति के काल की जो उनकी परंपराएँ थी, उनकी अपनी संस्कृति थी, उनके अपने अलिखित कानून थे, उन सबको उसमें समाहित किया। और ऐसा करते हुए उसने सुनिश्चित किया कि कबीलाई नेतृत्व में किसी तरह की कड़ुआहट ना हो। इन कानूनों को, परंपराओं को या विधि संहिता को स्वीकार करने में। और ऐसा करते हुए उसने ये भी एक पंथ दो काज इस रूप में किया कि पुरानी परंपराओं को फिर सामने लाया। और कबीलाइयों का की सहमति तो लेने में सफल ही हुआ, साथ ही साथ परंपराएँ, कबीलाई परंपराएँ सामने आई। और इस प्रकार विधि संहिता का पालन, उसके वाक्यों का आदेशात्मक आदेशात्मक मानते हुए उसका परिपालन और अज्ञाप्ति आदि, ये सब चंगेज खान को बहुत ताकत देने में मदद बनाती हैं। चंगेज खान ने जहाँ विधि संहिता और कुरिलताई की मदद से अपनी स्थिति बहुत मजबूत की, वहीं उसने ये भी सुनिश्चित किया कि उसका वंश ही नेतृत्व संभालता रहे। 1219, 1221, 1206 में तो स्वयं चंगेज खान बना, लेकिन उसके बाद उसने विजित क्षेत्रों पर कब्जा, पर एक तरीके से अपना पारिवारिक कब्जा बढ़ाना शुरू किया और पुत्र जलालुद्दीन मंगबर्नी को अफगानिस्तान का हिस्सा दिया। उसके अलावा जो अन्य विजित क्षेत्र थे जिसमें बुखारा, बल्ख, मार्च, हेरात, ये सब क्षेत्रों में अपनी पकड़ मजबूत की। 1226 में चंगेज खान की मृत्यु होती है और तब तक ये पूरा क्षेत्र उसके पुत्रों के बीच में विभाजित हो जाता है। 1206 का वर्ष वही वर्ष है जिसका मैंने पूर्व में ज़िक्र किया जब भारत में इल्तुतमिश गद्दी पर बैठता है। 1226 में भारतीय सल्तनत आती है। 1206 में तो कुतुबुद्दीन ऐबक और अब यहाँ पर इल्तुतमिश गद्दी। और इल्तुतमिश ने किस प्रकार बहुत सोच समझ के सुनिश्चित किया कि मंगोलियाई हमला भारत में ना हो, उसके लिए उसने जिस तरीके से डिप्लोमेटिक तरीका अख्तियार किया वह भी काबिल तारीफ़ है, जिसका ज़िक्र, जिसके बारे में पहले बोला जा चुका है। और इस प्रकार चंगेज़ खान के उस भयावह हमले, नरसंहार, हत्याओं का दौर, विध्वंस का दौर, उससे इल्तुतमिश ने भारत को बचा लिया और चंगेज़ खान की फौज वापस लौट जाती है। यद्यपि वापस लौटने का मार्ग चंगेज़ खान प्रारंभ में थोड़ा बदलना चाहता था, लेकिन अंततः वह सुनिश्चित करता है कि वह उसी मार्ग से वापस जाए जिस मार्ग से आया था, और उस दौरान वो कई क्षेत्रों को विजित करता है जिसका मैंने अभी नाम लिया। ये जो नाम लिए बुखारा आदि के क्षेत्र, ये तो <coughs> वापसी के दौर में उसने जीते, लेकिन चंगेज़ खान की जो मंशा चीन को पाने की थी, चीन पर विजय करने की थी, उसको तो उसने निश्चित रूप से कब्जा उसमें जमाया। चीन विभाजित था तीन भागों में। तिब्बती मूल के सीसिया लोगों का शासन उत्तर चीन प्रांत में था, उत्तरी चीन प्रांत का शासन पेकिंग से जर्चिम लोग चलाते थे जो चीनी राजवंश के अधीन था। उस समय दक्षिण चीन में शुंग राजवंश का शासन था और 1909 में सिसिया को हराया चंगेज खान ने। फिर महान दीवार पार करते हुए, ग्रेट वॉल ऑफ चाइना को पार करते हुए 1215 में काफ़ी लूटपाट किया, पेकिंग में तबाही मचाई। और मंगोल और चीन ये आपस में लड़ाई में उन 1234 तक उलझे रहे। चंगेज खान को अपनी सेना और अपने अनुचरों को सौंप कर वो वैसे ही वापस चला जाता है, क्योंकि तीसरा क्षेत्र उसने पूर्णतः विजयी नहीं किया था। लेकिन बहुत समय से अपनी राजधानी से दूर रहने का जो उसको मलाल था, उसको दूर करने के लिए उसने तय किया कि अब समय आ गया है कि वापस वो अपने क्षेत्र पहुंचे। मंगोल साम्राज्य का विस्तार इस दौरान तुरान, दरिया, अमू, ख्वारज़म राज तक हुआ। काराखिता को मंगोलों ने 1218 में हराया और चंगेज खान के जो दूत थे सुल्तान मोहम्मद ने उसका वध किया, इससे चंगेज खान को बहुत गुस्सा आ गया और 1219 के उन्होंने ख्वारज़म पर कब्जा किया। बुखारा, समरकंद जिसका मैंने ज़िक्र किया है, ओटरार, निशापुर आदि पर कब्जा किया और लाखों लोगों को मारा। इस पूरे दौरान उसके साम्राज्य का विस्तारीकरण होता रहता है सतत रूप से। नरसंहार तो होता ही है, विध्वंसता तो होती ही है, निरंकुशता तो बढ़ती ही चली जाती है, लेकिन साथ ही साथ साम्राज्य का विस्तारीकरण भी जारी रहता है। यहाँ पर मैं उस बात का ज़िक्र पुनः करना चाहूँगा जिसमें निशापुर पर कब्जा करते समय मंगोल राजकुमार की हत्या जब हुई और ये खबर चंगेज खान तक पहुँची तो उसने जो नरसंहार मचाया, उससे भारत के लोग भी कांप उठे थे। क्रोधित चंगेज खान ने आदेश दिया कि नगर को इस प्रकार विध्वंस किया जाए कि संपूर्ण नगर में हलचल मच जाए, बदला ऐसा हो कि नगर में कुत्ते बिल्ली भी ना बचें। यानी आमूल चूल रूप से नष्ट करने का आदेश उसने दिया। सुल्तान मोहम्मद का पीछा करते हुए मंगोल फौज आती है और उस सेनाएँ अजरबैजान तक पहुँच जाती हैं। देखिए, रूसी सेनाओं की क्रीमिया में पराजित किया और कैस्पियन सागर को भी घेर लेता है। कैस्पियन सागर देखिए कहाँ है, मंगोलिया कहाँ है। तो इस प्रकार वो फौज कितनी लंबी दूरी तय करती है पूर्व की ओर, पश्चिम की ओर, ये आपको देखना है। मंगोल सेना अलग से सुल्तान मोहम्मद के पुत्र जलालुद्दीन मकबरनी का पीछा करती है, अफ़गानिस्तान और सिंध पहुँचती है और मंगबरनी जो है सुल्तान महमूद का बेटा था, वह इल्तुतमिश से अनुरोध करता है। चंगेज खान का सामना उससे नहीं होता। चंगेज खान वापस लौटना चाहता था क्योंकि काफ़ी गर्मी और आवासीय कठिनाई थी, इसलिए उत्तरी भारत के असम मार्ग से लौटना चाह रहा था। लेकिन।